Friends, Welcome to my new video पानी के लिए किसान हैं परेशान Friends, देश की ज़रुरत किसान है और किसानों की ज़रुरत पानी मगर पिछले एक दो साल से बारिश न होने की वज़ा से किसानों के 99% पोर्वेल्स में पानी नहीं है जिसकी वज़ा से किसान जहां से भी पानी मिले चाहे वो छोटा तालाब हो, नदी हो, नाला हो, दरिया हो कहीं पर भी हो वहां से पानी इन टैंकर्स में लेकर अपने खेतों को ले जा रहे हैं दोस्तों ये जो टैंकर्स आप देख रहे हैं ये दाउन गेरे जिला चन्नागिरी तालुक नलूर करनाटका के एक कैनल का एक वीडियो है जहाँ पर आप देख सकते हैं कितने टैंकर्स यहाँ पर पानी के लिए उरके हुए हैं 24 x 7 इस कैनल से जो है किसान पानी लेकर अपने खेतों गुजा रहे हैं जिनके बोर्वेल्स में पानी नहीं है और आपने तो बात सुनी होगी दोस्तों कि नेचर टेक्स रिवेंज यानि प्रकृति काइना जो है अपना बदला जरूर लेती है तो वो इसकी जिन्दा मिसाल है हम इनसानों ने अपने घर्स के लिए अपने मुफाद के लिए जंगलात को तभा किया दरखतों को काटा जिसकी वज़ा से बरसात कम हुआ और बरसात नहोने के वज़ा से बोर्वेल्स में पानी नहीं है तो यह जो मैंने कहा नेचर टेक्स रिवेंज यह आज के माहल में पूरा सुट करता है के हमारी ही गलती से हम लोग आज फस गये हैं और एक पूनत पानी के लिए तरस रहे हैं सिर्फ यहां कहीं नहीं है इंदुस्तान में कहीं पर भी जाएए इसी तरह का जो है माहल बना हुआ है पानी को लेकर पानी की scarcity को लेकर आज हमारा माहौल ऐसा बन गाया है दोस्तों कि डीफ फॉरेस्टेशन की वज़ा से बारिश नहीं है और पॉलोशन की वज़ा से टेंपरेचर ज्यादा है तो आप देख सकते हैं कितने ड्यांकर्स यहाँ पर उखे हुए हैं और किसान अपने खेतों को जो यहां से पानी मोहिया कर रहे हैं यह सिर्फ किसानों के खेतों के लिए पानी की बात नहीं है यहां तक के हमारे देश में बहुत सरा जगा पीने के लिए भी पानी नहीं मिल रहा है पीने का पानी भी मोहिया नहीं है तो लोग दूर दूर तक जाकर पीने के लिए पाने ला रहे हैं और कई लोग खरीद कर पाने पी रहे हैं तो ऐसा कहना मुनासिब होगा कि इसके जिम्मेदार हम खुद है दोस्तों क्योंकि जिस तरह से हम खुद्रत के साथ खिलवार करेंगे खुद्रत उसका जाब उसी तरीखे से देगी वो कहते हैं ना दोस्तों जैसी करनी वैसी भरनी ये बात हम पर खुब जश्टी है तो यहां का जो माहूल है पानी का बहुत ही बहुत ही नासाज माहूल है बारिश का इंतेजार है और I.M.D. के मताबिक नी Indian Meteorological Department के मताबिक में आट या नौ तारीख के बाद बारिश होने का अंदेशा है तब तक हर जगा माहूल यही रहेगा टैंकर से ही किसान अपने खेतों तक पानी पहुंचाएंगे अगर बारिश हुई तब भी इन टैंकर्स की जो यह भीड है यह कम होने के चांसस है वरना यह लगाता रहेगा और यह कब तक रहेगा जब तक इस क्यानल में पानी है तब तक मेरे ख्याल से अब अगले दो-तिन दिन के बाद इस क्यानल का पानी बंद कर दिया जाएगा ड्याम से तो फिर किसानों को परिशानी शुरू होगी अगर उस दवरान अगर बारिश हुई तो सोने पे सुहागा हो जाएगा वरना किसानों की परिशानी देखने लाग है दोस्तों जैसे किसान बहुत परिशान है पानी की कमी को लेकर तो अब इन किसानों की परिशानी घुद्रत ही दूर करेगी बारिश बरसा कर देखना होगा बारिश कब आएगी और IMD ने तो अनौस कर दिया है कि आठ और नो तरह के बाद बारिश हो सकती है मगर तब तक किसानों का हाल यही है मगर उम्मीद तो है कि बारिश जल्द जल्द परसेगी जिससे हमारे किसान भाईयों की परिशानी दूर हो तो दोस्तों ऐसे नए नए इन्फार्मेशन के लिए मेरा यूट्टीब चैनल All In One Your Homeबर खान जाहिर सर जरूर सब्स्राइब करें और शेर भी करें और अपने फ्रेंड्स, कलीक्स और फैमली वालों को भी कहें कि इससे सब्स्राइब करें क्योंकि इस तरह के नए नए इन्फार्मेशन और जो माहुल चल रहा है तमाम का अपडेट आपके सामने मैं इस चैनल में लाता रहूँगा मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक नए इन्फार्मेशन के साथ तब तक के लिए थैंक यू थैंक यू फार वाचिंग